हाँ जी, गुड इवनिंग। एक Question है और उस Question के लिए बच्चों का बहुत सारी डिमांड है जिन्हों जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं खरीदा है स्पेशली, या फिर जिन्होंने पहले क्लास खरीदा रहा होगा मुझसे। और ये Question है, और इस कहाँ से Question है, ये नया है सर? यस, बिल्कुल भी नया नहीं है, पिछले अटेम्प्ट के में डला हुआ था, आरटीपी एमटीपी में डला हुआ है, ठीक है। कहाँ का Question है ये? इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव में एक कॉन्सेप्ट था इंटरेस्ट रेट Future. हालांकि इंटरेस्ट रेट Future मैं वैसे भी पढ़ाता हूँ, पर ये एक नया कॉन्सेप्ट आया है Cheapest to Delivery. सर ये क्या चक्कर क्या है? क्या ये Question पढ़ने से हमारे समझ में आ जाएगा? नहीं, ये Question पढ़ने से आपके समझ में नहीं आएगा, मुझे समझाना पड़ेगा। और मैं समझाने के लिए आपका एक घंटा भी बर्बाद नहीं करना चाहता, तो बिल्कुल काम काम की चीज़ें बोलूँगा, बस उसको समझना। ज़्यादा बहुत ज़्यादा मैं कैलकुलेशन पर आपको नहीं ले जाऊंगा एग्जाम पास में। ठीक है सर, समझाइए क्या है। ये लो भाई, एक पर्सन का नाम लिखूं क्या? हाँ सर लिखिए। ये लो, इसका नाम क्या है? राम ही होगा। बिल्कुल ध्यान से समझना मैं जो बोलना चाहता हूँ, राम। अब राम ने क्या किया, राम ने किसी पर्सन से कॉन्ट्रैक्ट किया, इससे, किससे सर? इसका नाम क्या है? इसका भी नाम लिख देते हैं, श्याम से कॉन्ट्रैक्ट किया कि हम आपको बेच देंगे, contract to sell, contract to sell या कॉन्ट्रैक्ट टू Delivery. क्या बेचेंगे? बॉन्ड्स। हम आपको बॉन्ड्स बेच देंगे और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 7.5%। बिल्कुल ध्यान से कहां से आ रहा है वो अभी उस पर मत जाओ। ये कह रहा है, राम कह रहा है श्याम से कि चलो हम एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और इस कॉन्ट्रैक्ट में हम आपको बेच देंगे बॉन्ड्स, और बॉन्ड्स का कूपन रेट क्या है? 7.5%, ठीक है। और कितने में बात हो रही है? सेटलमेंट प्राइस कितना है? सेटलमेंट प्राइस है एक हज़ार रुपये में बेच देंगे, लेकिन आज की डेट में नहीं बेचेंगे, Future में बेचेंगे। अगर मैं कहूँ ये Future कॉन्ट्रैक्ट है, हाँ, और Future कॉन्ट्रैक्ट में कैश सेटलमेंट हो जाता है, यस। Future कॉन्ट्रैक्ट भाई समझता मैं नहीं जानना चाहता, मैं समझाना ही नहीं चाहता Future कॉन्ट्रैक्ट, बस इसकी बात समझ लो। यहां तक मैं जो बोलना चाहता हूं समझ में आ गया? हाँ सर ठीक है। राम को क्या लगता होगा? राम को लगता होगा कि यार Future में बॉन्ड्स का प्राइस कम हो जाएगा और उस बॉन्ड्स को हम खरीदेंगे और डिलीवर कर देंगे सस्ते में खरीद के, महंगे में, शॉर्ट सेलिंग टाइप का है।
कौन सा bonds? 7.5% government of India bond. हालांकि ऐसा कोई बॉन्ड्स है नहीं। अब वो पीरियड आ गया जिसमें मुझे इस बंदे को, इस श्याम को डिलीवरी करनी है। क्या राम के पास अभी कोई बॉन्ड है? नहीं। वो क्या करेगा फ्यूचर में? मार्केट से खरीदेगा सस्ते में और श्याम को डिलीवर कर देगा, दैट्स इट। अब वो जब डेट आई, सेटलमेंट डेट, तो उस समय बॉन्ड्स चाहिए, उसके बिना तो काम है, मार्केट से खरीदना ना। और साहब मार्केट में इस टाइप का कोई बॉन्ड्स नहीं है, मार्केट में अलग-अलग टाइप के बॉन्ड्स है। मार्केट में क्या-क्या बॉन्ड्स है, मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ। एक है 7.96% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 2000, और इसकी प्राइस कितनी है? 1037। सुनना ध्यान से, एक बॉन्ड है 7.96% कूपन पेमेंट होगा और उसकी प्राइस कितनी दिख रही है? 1037.40 रुपीस, 1037.40। मार्केट में ये बॉन्ड, ठीक। मार्केट में और एक टाइप का बॉन्ड्स है 6.55%। बिल्कुल ध्यान से समझना, मैं जो बोलने जा रहा हूं दिस इज इंपॉर्टेंट, वो इंपॉर्टेंट रहेगा। 6.55%, 6.55% और उसकी मार्केट प्राइस कितनी है सर? सर उसकी मार्केट में प्राइस है 926.40। पूरा नहीं लिखूंगा, बस ये दो लिखा, इसी से समझ में आ जाएगा, ठीक। आज मैच्योरिटी डेट, सेटलमेंट, और मुझे किसको देना है? श्याम को। क्या डिलीवर करना है? बॉन्ड्स। और श्याम बदले में मुझे कितना दे देगा? 1000 रुपये दे देगा। मेरी खुशी का ठिकाना है। अब पर वो जो बॉन्ड्स मुझे डिलीवर करना है 7.5%, वो बॉन्ड्स मैं मार्केट में ढूंढ रहा हूँ, मार्केट में तो है ही नहीं है। मार्केट में तो साहब ये अजीब अजीब टाइप के बॉन्ड्स है। एक बॉन्ड ये है, दूसरा ये है, और तीसरा चौथा पांचवा, बहुत सारे बॉन्ड्स हैं। करे तो करे क्या राम को, हम श्याम को कहाँ से लाए बॉन्ड्स? तो अब इस कॉन्सेप्ट में यह है कि आप कोई भी एक बॉन्ड्स, उसका कोई पीरियड है कि 15 साल से ऊपर का, ये मैं बहुत ज़्यादा प्रोविजंस पे नहीं जाना चाहता कि ऐसे ही बॉन्ड्स को आप परचेस कर सकते हो जिसका मैच्योरिटी 15 साल से ऊपर हो, तो ऐसा कुछ नहीं सुनना है, ठीक। हाँ, एक बात हूँ, बात है कि इसमें से ये बास्केट है, बहुत सारे बॉन्ड्स हैं, उसमें से मैं कोई भी एक बॉन्ड्स खरीद के इसको डिलीवर कर सकता हूँ, किसको? श्याम को। ये बात पर अब राम सोच रहा अच्छा जी कोई भी एक बॉन्ड खरीद सकते हो, बोले कोई भी बॉन्ड्स खरीद लो, कौन सा खरीदे मैं सोच रहा हूँ, कोई भी, बोले पक्का ना कोई भी, बोले पक्का कोई भी खरीदो और किसको? श्याम को डिलीवर कर देना, दैट्स इट. और श्याम से 1000 रुपये मिल जाएंगे। मैंने कहा ठीक, हाँ, और इधर भी तो पैसे देना, वो दे देंगे ना यार, दिक्कत थोड़ी है। सोच समझ के बोलना, सोच समझ के।
ये वाला बॉन्ड्स खरीद के अगर मैं श्याम को दूं ध्यान से, तो भी मुझे एक हज़ार ही मिलने वाले हैं। अगर मैं ये वाला बॉन्ड्स खरीद के श्याम को दूं तो भी मुझे एक हज़ार रुपये ही मिलने वाले। बेटे बस बस अब दिमाग चला सकते हो, बोलो कौन सा बॉन्ड्स डिलीवर करना चाहोगे? सर सेकंड वाला। और सुनो सर क्यों सेकंड वाला, और भी बहुत सारे हैं बेटे, मैं बहुत सारे पे नहीं जा रहा अभी, इन दोनों की ही बात करूं तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, ठीक है सर, तैयार हो? मैंने उठाया कौन सा वाला बॉन्ड्स, मैंने उठाया दूसरे नंबर का बॉन्ड, सेकंड वाला, और ये लेके, और मुझे कितने में पड़ेगा, मुझे मालूम है कितने पड़ेगा, 926 में ही पड़ेगा। और इसको लेके मैं पहुंचा श्याम के पास, मैंने कहा श्याम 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 ये लो, कोई भी एक बॉन्ड्स, जरूरी थोड़ी नहीं है, कोई भी एक बॉन्ड्स, तो बोले ये वाला बॉन्ड्स ले लो, इस पे कूपन मिलेगा आपको 6.55% और ये बॉन्ड मैं आपको डिलीवर करना चाहता हूं और मुझे एक हज़ार रुपये दे दो। क्या श्याम आपको बेवकूफ दिखता है? बात हुई थी 7.5% की, और जो आप बॉन्ड्स मुझे डिलीवर कर रहे हो भाई उसमें कूपन सिर्फ कितना, 6.55। बोलो क्या श्याम इसका एक हज़ार रुपये देगा? श्याम कहेगा भाई ये जो बॉन्ड है ना इसका कीमत एक हज़ार है ही नहीं है, इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू निकालो। और इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे निकलेगा? तो इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे, मैं किस बॉन्ड की इंट्रिंसिक वैल्यू, इस बॉन्ड की, बोले ऐसे निकलेगा, सेटलमेंट प्राइस कितना है एक हज़ार इंटू एक फैक्टर होगा Conversion Factor. सर ये क्या चक्कर है, कहाँ से आया, कैसे आया? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैं उसका कैलकुलेशन समझा सकता हूँ, अभी वक्त नहीं। हाँ है क्या चीज़ वो भी समझा दूंगा। चेक करो Conversion Factor क्या है, किस किस 6.55 का Conversion Factor है 0.9060। ठीक है, ठीक है सर। बोले इसको मल्टीप्लाई करो 0.9060 तो वैल्यू आ गई इसकी रुपीज़ नाइन ज़ीरो सिक्स। तो राम श्याम प्यार से कहता है जी बॉन्ड्स मुझे दे दो, मैं लेने को तैयार हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं इसके लिए एक हज़ार रुपये नहीं दूंगा, इसके लिए मैं नौ सौ छः रुपये ही दूंगा, नाइन ज़ीरो सिक्स ही दूंगा, इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू दूंगा एक्चुअल में। अच्छा सर, इसका मतलब राम को मार्केट से खरीदना पड़ेगा कितने में, 926 में, और इसको डिलीवरी करने पे 906 ही मिलेगा। इस लिहाज से, सॉरी कैलकुलेटर नहीं है मेरे पास अभी, इस लिहाज से सर राम को तो लॉस दिखाई दे रहा है। हाँ नौ सौ छब्बीस रुपए मार्केट प्राइस है, उसमें खरीदेगा। और इसको एक हज़ार का सोचा था पर एक हज़ार नहीं, उसकी एक्चुअल इंट्रिंसिक वैल्यू पे करना पड़ेगा, नौ सौ छह रुपए में ही डिलीवर करना पड़ेगा। तो राम भाई साहब को तो लॉस है। राम क्या करेगा? राम ऐसा बॉन्ड सेलेक्ट करेगा जिसमें उसको कम से कम लॉस हो या फिर फायदा हो जाए। राम कहता ठीक है भाई ये बॉन्ड नहीं देता, कोई मतलब नहीं है, आप नौ सौ छह रुपए दे रहे हो। बोले क्यों ना दे रहे हो नौ सौ छह? तो श्याम समझा रहा कि देखो यार, बात हुई थी 7.5% इंटरेस्ट वाला बॉन्ड देने वाले थे आप, कूपन वाला, और आप कौन सा वाला दे रहे हो? 6.55 जो कि कम है। राम कहता अच्छा भाई सुनो सुनो, अगर मैं 7.5 से ज़्यादा वाला देता तो, 7.96 वाला देता तो, तो बोले फिर मैं जो बॉन्ड की वैल्यू एक हज़ार रुपये है ना, वो एक हज़ार नहीं उससे ज़्यादा देता, क्योंकि श्याम के लिए उसकी इसकी वैल्यू सोचो ना 7.96% कूपन मिलेगा उस बॉन्ड पे, जबकि 7.5% पे डील हुई थी, तो उसकी वैल्यू तो और भी ज़्यादा होगी ना। तो बोले फिर मैं कितना देता? अब देखो इसका भी Conversion Factor दिया होगा, चेक कीजिए, ये दिया 1.037, बोले इसको मल्टीप्लाई कर देता 1.037, तो उस हिसाब से कितना आ जाता, तो यहाँ कैलकुलेशन होगा 1037 इस तरह से। तो हमें क्या डिसाइड करना है? एक्चुअली ये Question किसके एंगल से? एक्चुअली Question है राम के एंगल से, कि राम के लिए सबसे अच्छा बॉन्ड्स कौन सा कहलाएगा, कि बॉन्ड्स खरीदे और डिलीवर कर दे। राम को या तो कम से कम लॉस होना चाहिए, या तो फायदा भी हो जाएगा तो अच्छी बात है, ठीक, that's it, और कुछ नहीं करना। It means Ram को डिलीवर करना, it means एक Delivery रेट दिया होगा 100%। Delivery रेट कैसे आएगा, कितने में डिलीवर करना, जो भी सेटलमेंट प्राइस है उसको Conversion Factor से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो Delivery रेट आ जाएगा। और कितने में खरीदा, this is market का कोटेड प्राइस दिया ही होगा, जिसमें फायदा होगा वो राम के लिए सबसे अच्छा चीपेस्ट कहलाएगा। चेक करो, सॉल्यूशन इसका है, देखो अब ध्यान से देखना बेटे, सॉल्यूशन आप देख लोगे। एक हज़ार है सेटलमेंट प्राइस, Conversion Factor, तो ये आ गया इंट्रिंसिक वैल्यू। It means इस पे हमको क्या करना है, इस पे हमको डिलीवर करना, सेल करना है, डिलीवर, और एक्चुअल में इतने में खरीदना है, इतने में खरीद के इतने में डिलीवर कर रहे भाई, यहाँ तो लॉस है, यहाँ भी लॉस है, हाँ, लेकिन ये वाला बॉन्ड हमको सबसे फायदा दे रहा है 6.80 वाला, क्योंकि हमें खरीदना कितने में है साहब, 877, और डिलीवर कितने में करना है, 919, 42 का फायदा। तो राम के लिए ये वाला बॉन्ड चीपेस्ट टू Delivery होगा क्योंकि इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट है, ठीक है जी।
सर बहुत सारा कॉन्सेप्ट है कि इसके पीछे? हाँ जी, कॉन्सेप्ट बहुत सारा है। Conversion Factor क्या है? Conversion Factor सर ये एक बात बताओ, आप बोल रहे हैं इंट्रिंसिक वैल्यू, इंट्रिंसिक वैल्यू बोल रहे हो बार बार, ये Conversion Factor किधर से आया जरा बताओगे? कुछ नहीं है, जो रेट है, ये देखो मेरी बात समझने की कोशिश करो, मैं आपसे कुछ बातें कर रहा हूँ, हालांकि ये रेलिवेंट नहीं होगी आपके लिए। ये क्या है, ये क्या है 2020, ये बॉन्ड्स 2023 तक चलेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, 7.96, एक हज़ार रुपये फेस वैल्यू मान लो, तो बोले 79.60 इंटरेस्ट मिलेगा और लास्ट में एक हज़ार रुपये मिलेगा। इन सब का अगर मैं प्रेजेंट वैल्यू करूं, डिस्काउंटिंग करूं 7.5% से, तो जो वैल्यू आएगी ना वो वैल्यू आएगी 103 से इस तरह से आएगी, जो इंट्रिंसिक वैल्यू निकल जाएगी। सपोज इंट्रिंसिक, मन से बोल रहा हूँ, सपोज इंट्रिंसिक वैल्यू आ गया 1200 और जबकि सेटलमेंट प्राइस कितना है 1000, तो ये फैक्टर आ गया 1.200। This is Conversion Factor। इस पे हम ना जाए तो अच्छा है, क्योंकि इसमें डेट वेट नहीं दिया, मैच्योरिटी डेट, इसलिए यहाँ Conversion Factor निकाला नहीं जा सकता। हालांकि Conversion Factor कैलकुलेटर से निकाला जा सकता है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट ये था, बहुत ज़्यादा डिस्कशन पे मैं नहीं गया, सिंपल सी बात है, हमें कितने में खरीदना है और उसको बेचना है, डिलीवर करना है, और डिलीवर करने पे हमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होना चाहिए और वही हमारा चीपेस्ट बॉन्ड कहलाएगा। Thank you so much. Um, description में मैं एक काम कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कि क्वेश्चंस पेपर अपलोड कर रहा हूँ। एक्चुअली मैं सोच रहा था कि नए क्वेश्चंस अपलोड कर देता हूँ, पर उतना टाइम नहीं मिल पाया, मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं था। पर अब मैं सोच रहा हूँ कि क्वेश्चंस अपलोड कर देता हूँ, टेस्ट पेपर अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में जाकर देखोगे। दूसरा क्या कर रहा हूँ मैं आपके लिए, जितना भी मैंने न्यू क्वेश्चन के वीडियो मुझे अपलोड करने चाहिए थे पर नहीं कर पाया, पर उसके मैं नोट्स पीडीएफ तो अपलोड कर ही देता हूँ। आप खुद करने की कोशिश करना, अगर दिक्कत आई आती है तो मुझे ना कमेंट्स में या फिर मैसेज कर देना, व्हाट्सअप कर देना। और अब डाउट्स आपके लेना ज़रूरी है, अभी तक तो चलो मैं कभी लेता था कभी नहीं लेता था, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम था, लेकिन अब डाउट्स के लिए आप शाम को 8 से 11 बजे तक, बीच में मैं थोड़ा सा बिजी रहूँगा, मैं सॉरी, पर रात को 8 बजे से 11 बजे तक डाउट्स पूछ सकते हो, बिंदास होकर पूछे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। Thank you so much. Description जरूर चेक करोगे, टेस्ट पेपर है वो टेस्ट पेपर भी देखोगे। ये कॉन्सेप्ट थोड़ा जल्दी मैं करवाया हूँ पर बन जाएगा क्वेश्चन में, करके जाना ये क्वेश्चन, ठीक है। Thank you, thank you, bye bye.